प्रिभक्त गणू किसी व्यक्ति का भाग्य अगर साथ नहीं दे रहा हैं तो जोतिस सास्तर में कुछ उपाई बताए गए हैं अगर इन उपाई को पत्नी करें तो पती का भाग्य जाग जाएगा और आपके जीवन में खुसाली आ सकती हैं तो प्रिभक्त गणू आईए जानते हैं पती का भाग्य किस तरह से पत्नी बदल सकती हैं जैसा कि अक्सर आपने घरों में सुना ही होगा कि महिलाय माता लक्ष्मी का रूप होती हैं हिंदू सास्त्रों में भी इस्तरियों को लक्ष्मी सरूप माना जाता है कि जो इस्तरी हर दिन पूजा पाट करती हैं तो उसका फल उसके पती को अवश्य मिलता है घर में महिलाओ को हर दिन सुबह उठकर सबसे पहले श्नान करना चाहिए इसके बाद तुलसी जी को एक लोटा जल अरपित करना चाहिए इसके बाद माता तुलसी से प्राथना करनी चाहिए कि हमारे घर की दुख संकटों को दूर करें घर की महिलाओं को हर दिन सुभा में इसनान ध्यान करने के बाद तामबे के एक लोटे में जल लेकर पूरे घर में छरकाप करना चाहिए ऐसा करने से आपका घर सुध रहता है किसी भी प्रकार की नकरात्मक शक्ति प्रवेश नहीं करती है माना जाता है कि अगर आप इन उपायों को सच्ची मन से करेंगी तो आपके पती का भाग्य अवश्य ही बदल जाएगा शुक्रवार के दिन आप पती पतनी संयुक्त रूप से भगवान विश्णो और माता लक्ष्मी जी की संयुक्त रूप में पूजा अर्चना करें और भगवान से अपने दुख दोर करने की प्राथना करें इससे भी आपको काफी लाप मिलेगा तो यह ती खुछ जान करें अगर आपको यह जान करें अच्छी लगी तो हमारे चैनल को सुस्क्राइब करें धन्यवाद